यह है LVDT trainer kit जिसमें हम सबसे पहले 10 mm पे vernier calipers को set करके display को zero set कर लेंगे जो यह blue port है इससे उसके बाद में displacement करके देखेंगे सबसे पहले हम 5 mm displacement करेंगे और display में देखेंगे कितना सो हो रहा है अब 2 mm हो गया 3 mm हो गया इसके बाद में हम 5 mm पे देखेंगे अभी 5 mm पे हमारा display में 5.100 हो रहा है इसमें जो kit में जो है plus minus 10% का error है जो कि माइक्रो मीटर में रहता है डिस्प्ले के निचे जो यह output दिया हुआ है इसमें हमको मिली वोल्ट मिलता है एक मिली मीटर के बराबर मिली वोल्ट पहले सबसे पहले हमको यह ग्लू पॉर्ट से आउट्पुट को जो है 0 set करना होता है 10 mm पे 10 mm पे 0 कर लेंगे तो जैसे displacement 1 mm होगा हमको output में भी 1 मिली वोल्ट मिलता है यह हमें चेक करना होता है experiment में भी यही सब चेक करना है